मोबाइल से खसरा या नक्शा कैसे download करें, साधारण सा स्टेप है, आपको फॉलो करना है। आप कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए अपने मोबाइल का और सर्च कीजिए MP bhulekh। जैसे ये आ गया MP bhulekh, क्या हो गया एमपी बेसिक में क्लिक हो गया, MP bhulekh, इस पर क्लिक किए और फर्स्ट में जो वेबसाइट आई है उस पर क्लिक कर देना है। अब इस तरह से यदि आपका डेस्कटॉप वर्जन ओपन नहीं होता तो सिंपल है, तीन लाइन में क्लिक कीजिए और इसको डेस्कटॉप वर्जन में ओपन कीजिए, तभी आपको अच्छे से काम कर पाएंगे। अब आपको सिंपल सा भू अभिलेख में क्लिक कर देना है और फिर जो पढ़ने लिखने के लिए आएगा तो उसको आप यस कर दीजिए। अब इस तरह से फर्स्ट में भू आईडी, यूनिक आईडी आपको तो पता ही होगा कि नहीं पता है, ठीक है, कुछ मत कीजिए। इनमें से इनमें से जो जिला वार लिखा होगा इसका चयन कीजिए। आप जिस ज़िले में रहते हैं उसका सेलेक्ट कीजिए, जैसे शिवपुरी ज़िला, इसको सेलेक्ट किया। अब आपका जो तहसील होगा उसको सेलेक्ट कीजिए, जो भी तहसील होगा, जैसे ये। अब आपका जो भी गांव होगा उसको सेलेक्ट कीजिए, कोई भी गांव, जैसे ये। अब यहाँ पे भूस्वामी khasra संख्या प्लॉट नंबर, तो आपको मान लीजिए khasra संख्या याद है, khasra संख्या पर क्लिक कीजिए और फिर यहाँ पे जो कोड लिखा हुआ है यहाँ पे लिख दीजिए, जैसे लिखा पी ओ जेड आर, तो अपन लिखते हैं स्मॉल पी, ये क्यू है, फिर जेड आर डी वाई, ऐसा लिखने के बाद फिर विवरण देखे में क्लिक कर देते हैं। लिखा कृपया ब्लॉक khasra का चयन करें। हमने khasra का चयन नहीं किया है तो हम khasra का चयन करते हैं। khasra नंबर जो भी होगा आपके नक्शे का या khasra का, वो सेलेक्ट कीजिए और फिर विवरण देखे में क्लिक कर दीजिए। इस तरह से जितने भी होंगे आपके नाम से जुड़े हुए, यहाँ पे सभी का ब्लॉक नंबर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे भूभाग की आईडी दिखाई दे रही है, यहाँ पे U L P I N I D दिखाई दे रही है। ये मान लीजिए आपको नक्शा देखना है तो आप इस आइकन में क्लिक कर देंगे तो कभी-कभी नक्शा download होने में समय लगता है। यहाँ पे download हुआ कि नहीं हुआ, हो गया, तो देख सकते हैं जस्ट अ सेकेंड लिखा है इसमें। फिर हमको नक्शा दिखाई देगा, ये नक्शा है और ये जिस नंबर का हमने नक्शा देखा था ये देख लिए। मान लीजिए आपको khasra देखना है, khasra देखने के लिए आपको आपके जिस भी नंबर का चाहिए होगा उस नंबर के सामने वाले khasra देखे के इस आइकॉन में क्लिक कर दीजिए।
समय लग रहा है थोड़ा सा। तो ये khasra संख्या आ गया है, इसको जूम इन करेंगे तो पूरी डिटेल्स जो होगी, किसके नाम की है ये ज़मीन वमीन, ये सब सब यहाँ पे नाम दिखाई दे जाएगा। यदि आप इसको download करना चाहते हो तो सिंपल है, आपको थ्री आइकन में क्लिक करना है और फिर कहीं कुछ ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। हमको अब इसी को सेव करना तो लॉन्ग प्रेस करते हैं, थोड़ी सी काम नहीं किया। अपन इसको प्रिंट का ऑप्शन ढूंढेंगे, जैसे शेयर लिखा हुआ है, शेयर बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन दे रहा है, इसमें क्लिक करेंगे और सेव एस पीडीएफ का ये प्रिंटर सेलेक्ट होना चाहिए यहाँ पे, सेव एस पीडीएफ। अब इसको सेव बटन पर क्लिक कर देंगे। अब आप जिस भी फोल्डर या जहाँ पे भी सेव करना चाहते हैं ऐसे सेव कर देंगे। बस इतना इस वीडियो में था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।